इतिहास नो अनुभाव वर्तमानमा रप्तार अने भविशनी दुरंदेशी एनू नाम सूरत आज सूरत सहर की भविता में एक और डायमंड जुड़ गया है इस डायमंड की चमक के आगे दुनिया की बड़ी से बड़ी इमारतों की चमक फीकी पड़ रही है अब दुनिया में कोई भी कहेगा डायमंड बूर्ज तो सूरत का नाम साथ आएगा भारत का नाम भी आएगा यह बिल्डिंग नए भारत के नए सामर्थ और नए संकल्प का प्रतीक है सूरतीयों की बर्सो पुरा निमांग आज पूरी हुई है सूरत एइरपोर्ट के नए टर्मिनल का लोकार पन हुआ और दूसरा बड़ा काम यह हुआ है कि अब सूरत एइरपोर्ट को इंट्रमेस्नल एइरपोर्ट का दर्जा मिल गया है गुजरात में अब टीन इंट्रनेश्टला एरपोर्ट हो गए हैं। सूरत सहर के साथ मेरा जो आत्मिय लगाव है उसको शब्तों में बया करने की ज़रूर सही है। आप लोग भली भाती जानते हैं। और सूरत ने सिखाया है कि जब सब का प्रयाज होता है तो हम कैसे बड़ी से बड़ी चुनोत्यों का सामना कर सकते हैं।